मैं वैज लो जो फिराब्ध मोर्लिक्त के अफ़ी में जाल रहा है इस्चुम के अभी तक हमने यह कि हमने क्ला foundation क्या निस उपना है एक कर हुँस्ट कीिा क्या है कि हुए उसके बाद स्यूर सब्सक्राइब प्रोडाटा को समझेंगे प्रोडाटा को समझने के लिए हमें जो टॉपिक समझना है वह बढ़े समझेंगे जिसकी बेस पर बनेगा तो यहां पर द्यान से देखेंगे बच्चे आप देखिए इदर देखो बच्चे इदर एक होता है बच्चे हमारा यहां पर अंडर सब्सक्रिप्शन और एक तरफ होता है बच्चे मेरे पास यहां पर ओवर सब्सक्रिप्शन पहले मैं बात करता हूं यहां पर अंडर सब्सक्रिप्शन की अंडर सब्सक्रिप्शन चीज क्या है किसी क्या बोला जाता है किसके लिए बनता है देखो बच्चे अंडर सब्सक्रिप्शन की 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 अंडर सब्सक्र आफ एट थाउजन शेयर अब देखो हुआ गया बिटा कंपनी यहां पर इशू कितना करना चाह रही है 10,000 शेयर लेकिन कंपनी के पाथ जो एप्लिकेशन आ रही है वो कितनी आ रही है सिरफ 8,000 शेयर के लिए तो इसको बोला जाएगा क्या अंडर सब्सक्रिप्शन क्या ब सब्सक्रिप्शन कितने के लिए आ रहा है तो ऐसे वाले कुश्चिन के अंडर हमें कोई सोचने के दिक्कर नहीं है सिंपल इसमें क्या होता है बिटा कि हमें सारी की सारी जो टांजेक्शन हैं वो हमें करनी है किस यह से 8,000 शेयर यानि 10,000 का इसमें कोई भी रोल नहीं है स अब ट्रांजेक्शन किस से करेंगे हम 8,000 वाले से करेंगे ठीक है अब जब हम बात करते हैं यहां पर किसकी ओवर सब्सक्रिप्शन की तो ओवर सब्सक्रिप्शन क्या है बेटा कहता है अब कंपनी इशूड 10,000 शेयर और रुपीज 10 एच कंपनी रिसीवड एप्लिकेशन ओफ 12,000 शेयर अब हुआ क्या बच्छे यहां पर कि कंपनी इशू कितना करना चारी है 10,000 लेकिन उसके पास की ओधिए बारा हजार इसके अंदर समस्मझे है tींद किया होगी कंपनी 10,000 शेयर देंब इचारी थी उसकेप檸 ऐबं हां года इसमें से application पर आये थे आपके 3 रूपे, allotment पर आये थे बच्चे आपके 4 रूपे और final call पर आये थे आपके यहां पर again 3 रूपे ठीक है बच्चे, तो यह आपकी कुछ situation बनी होई है यहां पर, अब ध्यान से सुनना इसमें entries होंगी कैसे देखिये इदर अभी मैं जो कर रहा हूँ वेटा, सारी की सारी entries जो कर रहा हूँ ना, वो मैं कर रहा हूँ over subscription के लिए ठीक है, under subscription में मैंने आपको simple बता रिया कि सारी transactions किसे कर लेना आप, आप आज़ार से उसमें कोई change नहीं है अब जब मैं over subscription की entry करूँगा सारी की सारी, तो पहली entry यहां पे दिहां से देखेंगे आप bank account debited भई मेरे पास application कितनी आई है, 12,000 application पे amount कितना आना है, 13 रुपे तो 12 दिया होगा यहां पे 36,000 तो 36,000 रुपीज मेरे को receive हुए 2 share application account 36,000 बेटा, over subscription के case में यह जो second general entry अब मैं करा हूँगा, यह very very important अगर आपको समझा जाती है तो अब हुआ क्या बेटा, कि अगला step क्या होता है, कि जो मेरे को share application पे amount मिला है, वो मेरे को का transfer करना होता है, share capital account में तो जब मैं इसको transfer दरूँगा तो जड़ा धियान से सुनना अब मैं जो बोलूँगा, बेटा, share application account debited, वह शेयर कितने थे, बारा हजार, इंटू में तीन, कितने हो गए बच्चे हाँ पे यह, 36,000, to share capital account, मैंने आपको last class में एक rule बताया था कि share capital के अंदर हमेशा original values ही जाएंगी, भई application मेरे पास 12,000 share किया ही है, लिकिन मैं actual में issue कितने कर रहा हूं यहां पे, 10,000, तो बेटा share capital में जो amount जाएगा, वो जाएगा, 10,000, इंटू में 3, it becomes 30,000, और जब बेटा question silent है, कि बई मेरे पास 12,000 application आई है, और question में कुछ नहीं कह रखता, इसका मतलब है बेटा, जो 2000 application फाल्टू आई है न, जो उसका पैसा मेरे पास इस entry में आ गया है, वो पैसा मेरे को क्या करना पड़ेगा, वापिस करना पड़ेगा, बई समझो, मैं यहाँ पर 50 बच्चे पढ़ा सकता था, सार बच्चों ने मेरे को application form बर दिया, तो 50 को तो मैंने एंडॉल कर लिया, दस के पैसे क्या करने पड़ेंगे, मैं रोको वापिस ही करने पड़ेंगे न, तो सेम यहाँ पर हुआ, भाई 12,000 के पैसे आ यहाँ जाएगा, यहाँ पर फास पास एंट्री में, लेकिन मैंने देने कितने शेयर्स को है, 2000 into 3 6000 रुपे क्या कर दिये बच्चे मैंने यहाँ पर वापिस कर दिये समझाएं एंटी 12000 एप्लिकेशन रिसीव हुई है और 10,000 को मिरे को कह देना था शेयर्स देने थे एक कंडिशन हो गई क्या द्यान से समझना भी इसको Case first यह वाला When full amount refund वह पहली situation क्या हो गई कि मैंने सारा का सारा amount क्या कर दिया refund कर दिया ठीक है अब अगली entry क्या होगी यह समझो वेच्चे यहाँ पर Case second ले रहा हूँ मैं आपका यहाँ पर quotient से हैं यह उपर वाला Case second क्या है When 50% amount is refunded and remaining adjusting adjust towards allotment मतलब समझो क्या हूँ एक example ले रहा हूँ यहाँ पर बहुत ध्यान चे समाना बच्चे आप में से कोई fees आया आपकी 1200 fees है आपने क्या तरह बेटा में को 15 सुर्पे दिये तो यह condition हो गई कि इसकी over subscription की मेरे पास 300 रुपे आपके over subscribe हो है अब 300 रुपे आये मैंने change निकाला change निकाल के बता चला मेरे बस 1500 रुपे change थे तो मैंने का बटा यह 1500 रुपे आप वापिस ले लो तो 50% amount क्या कर दिया मैंने आपको refund कर दिया हाथ वाथ क्या कर दिया बच्चे यहाँ पे refund कर दिया ठीक है अब बाकी कितने बचे 50% बच गए ना उस 50% को मैं यह कह रहा हूँ बिटा जब आप अगले मीने फीस दोगे ना मिरे को तो क्या करना आप वहाँ पे adjust कर ले ना इस amount को बास समझा गई? simple way में समझा दी तो अब same allotment वाले अब करेंगे कैसे उसको यहाँ पे देखिए आप बहुत ध्यान से समझना कलर दूसरा यूज़ कर ले दें ताकि आपको अब के सेकंड देखो बच्चे यहाँ पे first entry same रहेगी case second के अंदर क्या? bank account debited 12,000 in two में तीन आपके बास total कितने आए बच्चे यहाँ पे? 36,000 two share application account अब second entry में क्या change आएगा? वो द्यान से समझने वाले चीज़ है दुबारा द्यान देखना बस यहाँ पे आप share application account debited 12,000 in two में तीन कितने हो गए बच्चे यहाँ पे? 36,000 to share capital account वो क्या rule बताया? कि capital account में क्या जाना है? original जाना है तो original कितने है बच्चे? 10,000 30,000 number of shares देखते चरे जाओ 12 में से 10 adjust हो गए नहीं यहाँ पे? कितने बच गए दो? कितने बचे? 2000 2000 में से 50% को क्या करना है? मेरे को वापिस करना है तो जब वापिस करूँगा तो two कैसे? 2000 का 50% हो गया, 1000 इंटू में 3 और बाकी को कहाँ पे adjust करना है? share allotment में तो two share allotment account 1000 इंटू में 3 कितना हो गया यह? तो में देखो 12,000 पूरे shares तो हमें पूरे खरने होते हैं कि 12,000 थे वो गये कहाँ पे 12,000 में से 10,000 को हमारे ही थे 1000 वापिस कर दिये 1000 को मैंने allotment में डाल दिया अब इसका impact पड़ेगा जाके किसके उपर वेटा? allotment वाली entry पे 10,000 shares है अब आगी की सारी entry कितने से होंगी वेटा? 10,000 shares है क्योंकि actual में मैं देख कितने shares रहा हूं 10,000 ही दे रहा हूं allotment कितने का था? 4 रुपेगा कितने हो गए बच्छे यहां पे? 40,000 2 share capital account यहां पे वे कितना आएगा? 10,000 into 4 क्यों हो वेटा? क्योंकि यहां पे मैं receive नहीं कर रहा हूं यहां पे मैं due कर रहा हूं example continue करते हैं पहले वाला आपकी 1200 fees है माल लो आपने मेरे को 1500 रुपे दिये तो जब आपने मेरे को 1500 रुपे दिये तो आपके मेरे पास 300 रुपे एक्स्ता आगा तो 1500 रुपे तो मैंने आपको वापिस कर दिये अब लेकिन जब next month आएगा माल लो तो next month fees तो आपकी 1200 रुपे होगी ना बच्छे दियू कितनी होगी? 1200 लेकिंन जब आप 1200 रुपे में से आप 2700 रुपे क्या कर लो आप 900 कर लो या नि आप मेरे को पहले दे चुके हो तो अब इस केस में 3000 रुपे का allotment क्या आपके आOWNइं deci है य要 चुका है मेरे पास पहले ही आ आएगा 37,000, 2, share, allotment account 37,000.